पर दिरमाग में कि असम में घर जो है कितने गराव फीन नूजे बन थे हैं मजबूत बांच के खंपा ये दिखाया कि आपको इस तरह का ये मजबूत बांच के खंपा धर बनते हैं ये अंतर से भी दर होता है लकड का ही ह bank और यहां इसका कि बाध की दिखापाइ मार सक्का कूछ रही है आए अनके यहां परॉर्त केरते हैं, दिखाड की लेआ भाध की बैसी अनि फिलो हो तो फिलो कि अरया है प्रकूरअं देंस से देक्केंगा सब्सक्राइब इए अरो इत्यान दा चए। तो फंट ज्यादा के वहता है। बश्कड्य लगनिएकाश आलोलमा बनता है यहां पर जो फर बनते हैं को कैसे बनते हैं एक प्रकार के इशाथ बनते हैं यहां पर दिखाया कि आप बेस्टर दिख सकते हैं किस तरह का ध्हालुमा बना जाता है यहां पारिस भी होती है और बॉस मिलता है मतलब जब मौसम पारिस की होती है तो बारिस होता है और जब मौसम बर् निखना समझ गहाँ आगे देखें कि हम लोग उसको भी कि लगताठ में पस्तर के गड़ बनते हैं कस्प्लें में भी बनते हैं कर आप पांच के साब में आपको ज्यादा कंटेंट अवाज के बारे में पस्ते हैं पिलाज इसमें इतना आउसना हम लोग देख लेते हैं कि इसके लिए हमको अलग से भुक लेने का तो कोई दुरस है नि दोईयर तिक कोई चलकर है और उन चैप्टर का हम लोग देख लेते हैं आप तो सतम हो गया तो अब है खांप यह थ्रीका है इसमें भी पायस टेपकर है जो इंपोर्टेंट है वही पढ़िएगा अब देर लेते हैं यह इंपोर्टेंट है जिस यह पत्फर और लग्डी के धर्मात्त हैं और यहां क्या होते हैं जो की जो फ्रीक फर्मा से लाना धेर तराशी है इसना कुछ जाना है जाना है इसके बारे में जाना है जाना है इसके बारे में देखे राजस्थान के बारे में इसका जाना हमको यहां वारीष बहुत कम होती और गर्पी जी जादा होती है कि यह कुणकि यहां बारिश गम होती है, और घर्डी जादा होती है क्योंकि यहां बारिज कम होती है और गर्मी ज़्यादा होती है घरों की दिवार मोधी बनाया जाती है घरों की दिवार मोधी बनाया जाती है ताकि गर्मी अंदर प्रवेश ना करे घरों की दिवार मोधी बनाया जाती है ताकि गर्मी अंदर प्रवेश ना करे दिखेगा अगला दिवारों को मिद्धी से लीपा फोता जाता है दिखना दिवारों को मिद्धी से लीपा फोता जाता है मिद्धी से लीपा फोता जाता है ताकि हर जो है वो कैसा दिख पाए सुन्दर दिख सके अगला लिखेगा अगला फ्रेकिसी में मिद्धी के घरों के आंगन और दर्वाजे को मिद्धी के घरों के आंगन और दर्वाजे को मिद्धी के घरों के आंगन और दर्वाजे को गोबर से लीपा फोता जाता है गोबर से लीपा फोता जाता है लीपा फोता जाता है ताकि कीरे मकोरे ना लगे अब यहां पर एक जी ध्यान देने वाली बात है जाए तो हर से गाराता है गाये इंटर्नेशनल इनिमास है वहां देखिए गाये गोबर से गाये के गोबर से क्यों लीपा फोता जाता है ताकि कीरे मकोरे ना लगे क्या नहीं लगे कीरे मकोरे ना लगे के लिए फिरे मकोरे ना लगने केलिए फिरे मकोरैं बचाने के लिए घर के दिवार के अंगर और परसों को भ Krn today भी देन देना जैंद देनादां मिठी के ध्वर के फर्स भी दिया आता, फर्सों को गोवर्ण से लिपाफ होता जाता है, इसी लिए क्योंकि उसमें कीरे मकोर्य और चुहा लिपे बार देता है, चुहा ना लगे, इसी लिए, क्यों मजगे है? जब बात सुन्दर दिखने के होगी, तो किसे लिपे फोतेंगे? मिठी से लिपे फोतेंगे, लिपाई फोताई करेंगे, लेकिन, जब तीरे मकोरों से बताने के बात आएगी, तो गोवार के लिपेंगे, देखते हैं मिठी से लिपाई होता है, छतेंगे, इन धरों की छतेंगे, कतीली ज़ारियों की बनी होती है, इन धरों की छतेंगे, कतीली ज़ारियों की बनी होती है, इन धरों की छतेंगे, कतीली ज़ारियों की बनी होती है, इन धरों की छतेंगे, कतीली ज़ारियों की बनी होती है, देखे कर यहां पर, यहां पर क्या है, बात है जब्मू कस्मिल की, है न, यहां पर क्या होता है, कतीली ज़ारियों की बनाने के बनाने के लिए, नहीं का, जे, और मैंने बनाया, बताया था, कि घर बनाने के लिए चार चीज़ें अवसक्त होती है, कहीं पर भी, पाहला, वहां की हो आकृती, कहीं की हो आकृती है, दूसरा वहां की जलवायों, तीसरा उफलंद संताधान, चौन्था लोग के पास वैसा आठिथा है, है न, इस चार गोचीज़ होता है, कहीं भी घर बन देती, हां हां मनतल देंगे पाहला, हुआ वहां की हो वह वा जलवायू दूसरा समसाधन, तीसरा बड़ी कमसाधन, वन्तों कौन कौन चीज महां उपलवद है, जो असानी से मिलेगा उसी इस बनाएगा, समसे लाश्ट इस लेकिन समसे इंपोर्टेंटी, वाइसा, वाइसा येदि आपके पास है, तो आप अटमान एको बार्ट समसे, वाइप के मैदानी इसलाखे में और गाँ कुँ मतने हैं, तो कि वह वह अटी लोह के पास वन्ताधं भी है, ली खनी है,